नमस्कार मारम जी नमस्कार माडम मेरे दो सवाल हैं पहला सवाल है माडम मेरी बहन जुटी वाली उसे पाइन का प्रॉबलोम माडम स्पीट में दर धे 혹시 ठीक है तो उसे आपकी मतलब डॉक्टर सहाब की कम्पनी में हमने फोन किया था तो हां से उन्होंने स्केर नाम की कैप्सुल बताए था तो उसे हमने 22 दिन के लिए मतलब अधर किया लेकिन उसका जो दर्ग हो मैंदम पहले खोड़ा कम था लेकिन वो नर्सिंग के स्टूड है मैंदम तो अभी उसका दर्ग भोड बढ़ गया मैंदम भोड अभी पांचे दिन में इतना दर्ग बढ़ रहा है मैंदम क्यों भोड सहने कर सक रही अगर मैं आपका कॉल दो मैने से ट्राय कर रही मैंदम आज भोड आपके स्टूडियो का भी बहुत शुक्रिया और मेरा भी लग कि यज आपका मेरा कॉल लग ज़या तो उसकी लिए मुझे मतलब दर्ग कमी नि हो रहे है मधब यह पेट में दर्ग या पीट मैं पीट्म कर पाइन की प्रॉब्लम थाओटर दिग थी ठीक ठीक अच्छा आप के यह बेस्टन ट्वालेट है ने मतलब शुरूवज पचिस सा रिके सरू हाँ लेकिन नहीं है नहीं वेस्टर्ण टारलेट था है नहीं है तो अच्छा पिटमा आज गया देखो आप गोड़ से सुनो मेरी बात मैं समझ गया कि उनका दर्द बढ़ गया है और मैं अक्सर कहता हूँ जो लोग मेरी बात नहीं सुन रहे हैं, तो वो सुन ले गोर से, सो में दो लोगों को दर्द बढ़ता फिर कम होता है, मैं समझ गया, वो दवा से ही बढ़ा है, आप ये ना सोचें, उस से द नहीं बढ़ा है, इसी दवा से बढ़ा है, पांच दिन तक लगाता है, आज से और अभी से, पेल दर्द तो या तो बढ़ना चाहिए या कम होना चाहिए, तो जिसको बढ़ जाता है, उनको बहुत शिकायत होती है, लेकिन ये अच्छी अलामत है, या इसका मतलब है कि इनको फाइदा हो जाएगा, वज़र ने उठाएं, और कम असकम एक से दो महीना दवा उर खाएं, प पर दर्द की दवा की, तो बच्ची बहुत छोटी है, लेकिन दर्द उसका बढ़ गया है, दर्द को बरदाश करने के लिए पैन किलर लीजे, ये जो मैंने आपको दवा बताई है, ये वो दर्द की नहीं है, ये मर्ज की दवा है, रोक की दवा है, इसलिए कि इसमें कोई पेन किलर नहीं है, ये इसका सबूत है तो आप सिर्फ पांच दिने और इंदिजार करें आज सही दर्थ की दवा भी साथ में लेने लगे तो फिर उसके बाद मुझे उम्मीद है कि कोई जलूत नहीं पड़े गी और अच्छे कि आपने फोन कर लिया और जो लोग भी सुन रहे हैं मेरी बात जिन लोगों का दर्थ बढ़ जाए तो उनको चार पांच दिन दर्थ की दवा साथ में लेनी चाहिए